लेकिन ऐसा आपको क्या लगा कि जब 19 के अंदर आपके अट्ठावन से घटकर बयालीस हज़ार वोट रह गए और अब की बार क्या प्लान है आपका?
नहीं, उसमें कई तरह की उसमें कमियां रही, शायद मेरी भी कोई कमी होगी।
मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी की चर्चाएं हैं कि वो लाडवा से लड़ेंगे या फिर करनाल से लड़ेंगे। प्रदेश अध्यक्ष और मुख्यमंत्री साहब भी आपस में अलग अलग बयान दे रहे हैं। अगर उन्होंने नीलोखेड़ी पसंद कर लिया तो आप फिर कहाँ जाओगे?
नहीं, नीलोखेड़ी तो कैसे लड़ सकते हैं।
कांग्रेस और आम आदमी पार्टी गठबंधन की चर्चा चल रही है, आज हो सकता है उनकी गठबंधन के बारे में फैसला आ जाए, या फिर भगवानदास कबीरपंथी जी ही कमल खिलाएंगे या कोई और खिलाएगा। 2014 में लगभग आपको अट्ठावन हज़ार वोट मिले और आपकी जीत दर्ज हुई थी। बात करें उन्नीस की, उन्नीस के अंदर बयालीस हज़ार वोट कुछ रह गए, लेकिन आप दूसरे नंबर पर रहे। हरियाणा में चुनावी सरगर्मियों के बीच मैं nilokheri विधानसभा के अंदर मौजूद हूं। आज से पूरे एक महीने बाद वोटिंग पड़ने वाली है हरियाणा में। किसी भी मेन पार्टी की, कांग्रेस की और बीजेपी की उम्मीदवारों की लिस्ट नहीं आई है, लेकिन जिस तरीके से कल nilokheri विधानसभा में सीएम जो नायब सिंह सैनी जी यहाँ पर रैली करके गए, उसके बाद ये चर्चाएं बड़ी जोरों पर हैं कि भगवानदास कबीरपंथी जी की टिकट लगभग फाइनल हो चुकी है। बाकी हम भगवान दास जी से बात करेंगे और आपको nilokheri विधानसभा का जो सिस्टम है अभी चल रहा है चुनाव का, वो बताने की कोशिश करेंगे। तो भगवान दास जी, सबसे पहले आपका स्वागत है haryana khabar 18 पे।
धन्यवाद और आप सभी को नमस्कार और आपने सभी दर्शकों को नमस्कार।
कल जो रैली रही उसके बारे में थोड़ा विस्तार से बताइए, क्या आउटपुट रहा, कैसे लोग आए, क्या बोले?
तो कल जैसे पूरे हरियाणा में माननीय नायब सैनी जी नॉन स्टॉप जन आशीर्वाद रैली कर रहे हैं, उसी कड़ी में कल nilokheri विधानसभा में जन आशीर्वाद रैली थी और जिस तरह से पूरे क्षेत्र की जनता ने, बुजुर्गों ने, माताओं ने, बहनों ने, युवा साथियों ने जिस जोश और उत्साह के साथ इस रैली को सफल बनाया, उसके लिए मैं पहले तो सभी अपने साथियों का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं। और एक अच्छा वातावरण बना, क्योंकि चुनाव के नाते ये पहला बड़ा प्रोग्राम हमारी विधानसभा रैली इसमें विधानसभा में था, तो इसका एक बहुत बड़ा मैसेज जाएगा और आने वाले समय में एक जोश और उत्साह के साथ सभी अपने क्षेत्र के जो अपने कार्यकर्ता है, जो जो अपने साथी हैं, एक उत्साह से काम करेंगे और जो एक सपना है कि nilokheri में फिर यहाँ से कमल खिले, तो वो पूरा होने जा रहा है इस बार।
क्या फिर भगवानदास कबीरपंथी जी ही कमल खिलाएंगे या कोई और खिलाएगा?
देखो, यहाँ से कमल खिलेगा। अब ये पार्टी और हमारे नेतृत्व ने देखना है कि कौन कहाँ फिट बैठता है। ये कांग्रेस पार्टी नहीं है कि हर आदमी अपने दावेदारी करते हैं। यहाँ संगठन जो जिम्मेदारियाँ देता है, कोई संगठन में काम करता है, कोई कहीं काम करता है, और जिसको चुनाव लड़ाना है वो संगठन तय करता है और जिसको भी जिम्मेदारी मिलेगी हम सब मिल करके उसको जिताने का काम करेंगे।
आपने संगठन की जिम्मेदारी की बात करी, उन्नीस की चुनाव की हार के बाद आपको एक संगठन ने जिम्मेदारी थी सोनीपत की, तो उसके बारे में थोड़ा बताएं हमें क्या जिम्मेदारी थी और उसके बाद आप जैसे अभी यहाँ पे तैयारी कर रहे हो चुनाव लड़ने की।
देखो, चुनाव के बाद सोनीपत का मैं जिला प्रभारी रहा, वहाँ लगभग दो ढाई वर्ष वहाँ पर काम किया और उसके बाद नीलोखेड़ी में जो संगठन की जिम्मेदारी थी, जो भी दायित्व पार्टी ने दिए, समय समय पर जो भी जिम्मेदारी देते रहे, उनको बड़ी एक अच्छी तरह से सभी जिम्मेदारियों को निभाया और आगे भी जैसे पार्टी चाहेगी वैसी जिम्मेदारी निभाने के लिए हम सभी तैयार हैं।
2014 में लगभग आपको अट्ठावन हज़ार वोट मिले और आपकी जीत दर्ज हुई थी। बात करें 19 की, 19 के अंदर बयालीस हज़ार वोट कुछ रह गए, लेकिन आप दूसरे नंबर पर रहे। जो दूसरे उम्मीदवार थे गोंदर से, वो जीत गए। लेकिन ऐसा आपको क्या लगा कि जब 19 के अंदर आपके अट्ठावन से घटकर बयालीस हज़ार वोट रह गए और अब की बार क्या प्लान है आपका?
नहीं, उसमें कई तरह की उसमें कमियां रही, शायद मेरी भी कोई कमी होगी, लेकिन एक जो हमारा बहुत बड़ा वर्ग है राजपूत समाज, वो कहीं ना कहीं किसी पूरे प्रदेश में उनको नाराजगी रही और अपने यहाँ बीस हज़ार के आसपास वोट हैं।
हम्म, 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 हम्म,
सिर्फ सबसे बड़ा कारण हमारा यही रहा कि जो अपना समाज था ये और पार्टी को बहुत ही समर्पित है और पार्टी के लिए हमेशा हर चुनाव में खड़ा रहता है, लेकिन पिछले चुनाव में कहीं ना कहीं किसी कारण से वो हमसे दूर चला गया था, लेकिन आज अपने साथ है और इस बार पूरी ताकत के साथ वो जिताने का काम करेंगे।
हम्म। नीलोखेड़ी विधानसभा में भगवानदास कबीरपंथी बहुत बड़ा नाम है और लोगों को भी आपसे उम्मीद है अब की बार, तो अब की बार टिकट की कितनी तैयारी है आपकी और जो चुनाव लड़ने की कितनी तैयारी है?
नहीं, संगठन का काम यहाँ मजबूत है। लगातार पार्टी ने पिछले 2019 के बाद लगातार जहाँ जहाँ जो कमियाँ थी उसको दुरुस्त करने का काम किया और एक एक बूथ पर हमारा पन्ना प्रमुख तैयार है हर बूथ पर लड़ाई लड़ने के लिए। और जो जो चुनाव से संबंधित चाहे त्रिदेव हो, बूथ पर बूथ हो हमारे, उन सब पे मजबूत टीम बनाने का काम किया और उन सभी साथियों के साथ एक मजबूती के साथ हम सभी चुनाव लड़ने जा रहे हैं।
मुख्यमंत्री नायब सिंह सैनी की चर्चाएं हैं कि वो लाडवा से लड़ेंगे या फिर करनाल से लड़ेंगे। प्रदेश अध्यक्ष और मुख्यमंत्री साहब भी आपस में अलग अलग बयान दे रहे हैं, क्या कहना चाहोगे और आप क्या चाहते हो मुख्यमंत्री को कहाँ से चुनाव लड़ना चाहिए?
देखो, वो उनका अपना जहाँ से भी, क्योंकि वो किसी भी सीट पे नब्बे के नब्बे में जहाँ से भी वो चाहेंगे वो, क्योंकि उनकी एक छवि एक बिल्कुल सरल और सबको साथ लेकर चलने की है और जिस तरह से उन्होंने अट्ठावन दिन अपने इस हरियाणा प्रदेश के लिए काम किया तो उनके लिए कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी विधानसभा से वो चुनाव लड़ ले, हर एक में उससे लोगों का आशीर्वाद मिलेगा, जनता का आशीर्वाद मिलेगा और वहाँ से अच्छे मार्जिन से वो जीत करके अब उन्होंने फैसला करना है कि उनके लिए कौन सा ठीक रहेगा, कौन सी विधानसभा अच्छी है और जहाँ से वो लड़ना चाहिए वो लड़ सकते हैं।
अगर उन्होंने नीलोखेड़ी पसंद कर लिया तो आप फिर कहाँ जाओगे?
नहीं, नीलोखेड़ी तो कैसे लड़ सकते हैं, उसके लिए ये रिजर्व कॉन्स्टिट्यूंसी है, रिजर्व कॉन्स्टिट्यूंसी में नहीं लड़ सकते।
हम्म,
नायब सैनी जी अपने बीसी समाज से आते हैं, तो ये उनके लिए थोड़ा सा नहीं, कोई भी सेफ तो यहाँ है ही है, कोई भी आए कोई भी पार्टी का कोई भी यहाँ से चुनाव लड़ेगा, सौ परसेंट यहाँ से जीतेगा।
हम्म, तो फिर आप, आप आपकी सीट सेफ है। <laughs> ठीक है।
संगठन की ताकत और संगठन बहुत मजबूत है यहाँ पर।
कमल कमल। कांग्रेस और आम आदमी पार्टी गठबंधन की चर्चा चल रही है, आज हो सकता है उनकी गठबंधन के बारे में फैसला आ जाए, तो इसके ऊपर क्या कहो? क्योंकि भाजपा ने भी, भाजपा हाईकमान ने भी इसके ऊपर ये बताया कि कांग्रेस जो है कमज़ोर होती जा रही है इसलिए गठबंधन कर रही है। आप क्या कहना चाहोगे इसके ऊपर?
कांग्रेस तो कभी चुनाव लड़ती नहीं अकेले, हमेशा पिछले लोकसभा चुनावों में अगर उनकी बात करें तो वो जितने भी बाकी दल थे सबके साथ मिलकर भी, तो भी उनका आपने देख लो आज नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में आज तीसरी बार सरकार बनी है। ऐसे या दो और जिनके साथ चाहे वो गठबंधन कर ले, लोगों ने तीसरी बार भाजपा को और कमल खिलाने का मन बना लिया है और नायब सैनी जी के नेतृत्व में तीसरी बार प्रदेश में सरकार बनेगी।
तो जो नीलोखेड़ी विधानसभा के जो आपके लोग हैं उनको क्या संदेश देना चाहोगे आप लास्ट में?
बस सभी जो अपने क्षेत्र के हैं और मैं तो पूरे प्रदेश के सभी लोगों से, क्योंकि लगभग दस वर्ष भारतीय जनता पार्टी की सरकार रही और पूरी ईमानदारी से नेतृत्व किया, बहुत ऐसे फैसले किए कि जिसमें गरीब आदमी का भला हुआ, चाहे नौकरियों की बात हो या जिस तरह से लाल डोरे की समस्या रहती थी, ज़मीनों का मालिकाना हक नहीं था उसको ठीक करने की बात हो, बिजली की कितनी समस्या रहती थी उनको दुरुस्त करने की बात हो, या गरीब आदमी के स्वास्थ्य की चिंता, पाँच लाख तक का आयुष्मान कार्ड देकर उनके लिए भी ये सुविधा दी है। तो बहुत से फैसले किए हैं और कोई ऐसा एक विधा किसी विधायक मंत्री पर नहीं लगा दस साल दस वर्षों में, तो ईमानदारी से काम किया है। और मैं सभी से यही प्रार्थना करूंगा कि आप तीसरी बार नायब सैनी जी को अपना एक मौका दें और आने वाली पाँच तारीख को एक एक वोट कमल के सामने वाला बटन दबाकर नायब सैनी जी को तीसरी बार प्रदेश का मुख्यमंत्री वो बने और जो बाकी उनके जो उन्होंने सोच रखा है, जो उनकी योजनाएं हैं, वो आने वाले अगले पाँच वर्षों में जनहित के लिए काम करें।
तो ये देखना बड़ा दिलचस्प रहेगा कि क्या भाजपा हरियाणा में तीसरी बार सरकार बना पाएगी, और अगर नीलोखेड़ी विधानसभा की बात करें तो क्या भगवानदास कबीरपंथी जी का टिकट फाइनल हो पाएगा? आज शाम होने से पहले ये फैसला आ सकता है बीजेपी पार्टी का। आप इसके ऊपर क्या कहना चाहोगे? अपनी जो सभ्य कमेंट के जरिए अपनी राय दे सकते हैं। धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।